नमस्कार, मैं हूं प्रशांत कटारे और वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महा डिबेट का। आज बात होगी amarwara की। bjp ने amarwara में जीत का परचम लहराया है। अब bjp की जीत पर congress ने गंभीर आरोप लगाए हैं। और amarwara में काउंटिंग को लेकर congress ने bjp पर गंभीर आरोप लगाए हैं। congress का आरोप है कि गड़बड़ी और सत्ता का दुरुपयोग कर चुनाव को जीता गया है। आखिर आखिरी तीन राउंड की काउंटिंग में गड़बड़ी की आशंका congress ने जताई। उधर bjp का दावा है कि congress हार से बौखला गई है, इसलिए ऐसी बातें की जा रही है। चल गया कमल का दांव, हाथ को गंभीर घाव।
ये विश्वास भाजपा का जनता के बीच का रिश्ता बताता है और खास करके जनता जो सरकार पे भरोसा कर रही है।
शंका आ रहा है हमको कि भाई कुछ ना कुछ गड़बड़ी किया गया है।
amarwara में उलटफेर, congress के आरोप गंभीर।
अब गढ़ कहने की जरूरत नहीं है, बता दिया जनता ने, फैसला दे दिया कि आपने कुछ नहीं किया।
सीधा लोकतंत्र का कत्ल है। सत्ता बल और धन बल के माध्यम से कैसे कत्ल किया जाए, ये जनता की जीत नहीं, ये भारतीय जनता पार्टी की सत्ता के साथ कहीं ना कहीं एक गठबंधन की जीत है।
तीसरी बार हार, कौन जिम्मेदार?
कर्ज की सरकार है, करप्शन की सरकार है, विज्ञापन की सरकार है।
ये सुशासन की जीत जो आज amarwara के उपचुनाव में दर्ज हुई है।
congress फेल, कैसे हुआ खेल? विधानसभा चुनाव, लोकसभा चुनाव और अब उपचुनाव, congress की तीसरी हार, दावों का दम निकल गया। हार के बाद congress ने bjp पर गंभीर आरोप लगाए हैं। congress ने bjp पर लोकतंत्र के हत्या के आरोप लगाए हैं। congress फेल हो गई, आखिर ये खेल कैसे हुआ? मध्य प्रदेश की महाडिबेट में इसी पर करेंगे चर्चा। और हार के बाद अब congress का राग छिड़ गया है। लोकतंत्र की दुहाई देकर हार का ठीकरा शासन प्रशासन पर फोड़ा जा रहा है। इसी पर महाडिबेट में करेंगे चर्चा, लेकिन पहले महाडिबेट के सवालों पर डालते हैं नजर। तो हार से बौखलाई congress गड़बड़ी पर आई, यह हमारा पहला सवाल है। इसके इर्द गिर्द हम जरूर रहेंगे अपनी डिबेट में। दूसरा सवाल, प्रशासन पर गंभीर आरोप आखिर कितने सही हैं? और तीसरा सवाल है, लोकतंत्र की दुहाई हर बार का राग क्यों बन गया है congress का?
तो अब आपको मेहमानों से मुलाकात करा देते हैं। नेहा बग्गा जी हमारे साथ इस चर्चा में रहेंगी, प्रवक्ता हैं bjp की। बहुत स्वागत है नेहा जी आपका। जितेंद्र मिश्रा जी हमारे साथ हैं, प्रवक्ता congress, आपका बहुत स्वागत है जितेंद्र जी। सतीश एलिया जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ रहे हैं। डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा जी हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक इस चर्चा में जुड़ रहे हैं। आप सभी का एक बार फिर बहुत स्वागत है। जितेंद्र मिश्रा जी, चर्चा की शुरुआत आपसे। बहुत मार्जिन से हार हुई है आपकी, तीन हजार सत्ताईस वोटों से आप शिकस्त खाए हैं, लेकिन एक तीसरा दल है जो पच्चीस हजार करीब वोट ले गया। यह बताइए कहां गलती हो गई, कहां चूक गए आप?
नहीं देखिए <clears throat> प्रशांत जी, सात राज्यों में तेरह उपचुनाव हुए, दस पर इंडिया गठबंधन की जीत हुई और एक पर भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई, और एक सीट amarwara की जो है ये लूटा गया है जनतंत्र को, लोकतंत्र को।
जी। जी, जी
ये हमारा स्पष्ट आरोप है। आप लंबा पत्रकारिता का अनुभव रखते हैं, सतीश जी रखते हैं, मुझे ये बताइए किस मतगणना में लंच ब्रेक होता है, लेकिन सत्रह राउंड तक congress के जीतने के बाद लंच की घोषणा कर दी गई।
जी
तिरपन मिनट तक इसी की वेबसाइट पर परिणामों की घोषणा नहीं की गई। एक घंटे बाद लंच ब्रेक से वापस अधिकारी कर्मचारी आते हैं।
जी।
अठारहवें राउंड में सात सौ चौदह वोटों से भारतीय जनता पार्टी आगे हो जाती है। ये क्या मजाक हो रहा है, मेरी समझ में ये नहीं आ रहा किस तरह की मतगणना।
नहीं जितेंद्र जी, छोटा सवाल है, छोटा सवाल है। अगर अगर इसी के उलट नतीजे होते, तीन हजार से आप जीत रहे होते, तब भी क्या इस तरह के आरोप लगाए जा सकते थे कि भाई कहां पचास मिनट चले गए, बावन मिनट चले गए?
मैंने भी नहीं, देखिए देखिए हमने हमीरपुर पर आरोप नहीं लगाए, हमीरपुर पर परिणामों को लेकर हम संतुष्ट थे।
जी। जी। जी।
लगातार मतगणना सुबह से लेकर जब तक परिणाम सामने आते हैं जब तक होती रहती, हमारा कोई आरोप नहीं होता, हम उसको स्वीकार करते।
ठीक है। जी।
लेकिन दो घंटे तक और लंच अवकाश कर देना, ये तो ब्लंडर हुआ, ये तो कभी हमने नहीं सुना।
जी।
आपके पास भी लंबा अनुभव, आप बताइए कहीं आपने देखा हो कि लंच ब्रेक होता हो? तिरपन मिनट तक इसी की वेबसाइट सत्रह राउंड पर congress आगे रही जब तक चलता रहा, और जैसे ही इसी की वेबसाइट पे ब्रेक हुआ और अट्ठारहवें राउंड में सात सौ चौदह वोटों से भारतीय जनता पार्टी को आगे बता दिया गया।
ठीक है। जी।
ये परिणाम हमें हजम नहीं हो रहा है।
चलिए चलिए, इस पर भी आएंगे, इस पर भी आएंगे जितेंद्र जी, जितेंद्र जी आएंगे, इस पर लौट रहा हूं मैं आपके पास।
आप ये बताइए।
नेहा बग्गा जी, पहले क्षण से congress एक आरोप लगा रहे कि भाई आप प्रशासन की मदद से, मैनेजमेंट से चुनाव जीते हैं।
प्रशांत जी देखिए, विधानसभा का चुनाव हमने देखा, हमने लोकसभा का चुनाव देखा और अब हमने चुनाव भी देखा है।
जी जी।
मध्य प्रदेश की जनता ने congress को रिजेक्ट कर दिया है। जिसको ये chhindwara को kamal nath का गढ़ कहा करते थे, वो kamal nath जी chhindwara में अब टूरिज्म पॉलिटिक्स के लिए आए। और इस उपचुनाव में आपने कितनी बार kamal nath जी को और कितने दिन नकुलनाथ जी को वहां पर देखा, कितने दिन jitu patwari जी को देखा, ये आकलन बहुत अच्छे से समझती है।
जी।
एक फेक पैकेजिंग जो बार-बार दिखाई जा रही थी उसको अब रिजेक्ट करने का काम किया और कोई नया अवसर नहीं है। जनता को आज हैरानी नहीं हो रही होगी जो जितेंद्र जी या congress पार्टी यहाँ पर बैठकर अनाप शनाप आरोप लगाने का काम कर रही है, क्योंकि इनके आदत में शुमार है कि मीठा मीठा गप गप और कड़वा कड़वा थू थू।
जी।
जब जब ये चुनाव जीतते हैं,
नहीं नेहा जी, नेहा जी एक सवाल उठेगा और वो ये कि भाई प्रशासन आपका है, शासन आपका है, सत्ता है आपकी, पचास मिनट कहां चले गए वो?
क्या है, क्या है? देखिए, मैं वही आपसे वही तो कह रही हूँ कि अगर कोई सामान्य प्रक्रिया है कि भोजन हुआ नहीं हुआ, ब्रेक हुआ नहीं हुआ, ये congress पार्टी नई नई कहानियां गढ़ने में उस्ताद है और फेक नैरेटिव सेट करना और टूल किट एजेंडा चलाना congress की आदत में शुमार है।
जी जी जी। जी।
हमने देखा लोकसभा के पूर्व में भी संविधान समाप्त हो जाएगा अगर 400 पार चले गए तो, आरक्षण समाप्त हो जाएगा, और यहाँ पर एक सीट भी नहीं बचा पाई जो लोकसभा में।
जी। ठीक है।
ये congress है जो जीत जाए तो चुनाव आयोग सही, मशीन सही, और चुनाव हार जाए तो चुनाव आयोग से लेकर वोटिंग प्रक्रिया से लेकर जनता से लेकर भारत के संविधान तक सब पर प्रश्न उठा देते हैं।
जी। ठीक है, ठीक ठीक। चलिए मैं लौटूंगा आपके पास। सतीश एलिया जी, और भी पहलू हैं जिन पर चर्चा करेंगे आपसे, लेकिन थोड़ा सा ये बताइए, वाकई जो आरोप या सवाल उठ रहे हैं वाकई गुंजाइश है या इन सवालों में दम है नतीजों पर?
देखिए, इस इस सब इस सवाल का जो congress ने सवाल उठाए हैं कि लंच ब्रेक हुआ है और मतगणना मतलब रुकी रही, उतनी देर कंटिन्यू नहीं, नहीं हुई है।
जी। जी।
बाकी जहाँ जहाँ विधानसभा के उपचुनाव थे या पहले भी जहाँ कहीं चुनाव होते हैं, मतगणना कंटिन्यू चलती रहती है, प्रोसेस है।
जी। ठीक।
इस तरह की बात अगर congress कह रही है तो चुनाव आयोग को, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को और जिला निर्वाचन अधिकारी को इसको क्लैरिफाई करना चाहिए, क्योंकि नतीजा आ गया है, जनता में नतीजे को लेकर संशय नहीं होना चाहिए।
जी।
एक तो ये, दूसरा kamlesh shah congress छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में आए थे और जब उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को हराया था congress प्रत्याशी के रूप में पिछले चुनाव में 2023 के ही, तो वो 25,000 से ज़्यादा वोटों से जीते थे और अभी उनकी जीत बहुत कम हो गई है।
जी।
ये तो इससे एक चीज़ बहुत केवल न केवल मध्य प्रदेश के बारे में बल्कि हिमाचल प्रदेश को भी आप अगर आप उसमें जुड़ेंगे तो मैं एक राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में बात करना चाहूँगा कि जो जिन लोगों ने दल बदल किया है उन लोगों को जनता ने एक तरह से नकारा है।
जी।
kamlesh shah को भी उस तरह से जीत नहीं मिली जिस तरह से उनको congress प्रत्याशी के तौर पर मिलती आई थी। तो ये तो बहुत स्पष्ट है कि जनता किसी विधायक का, किसी जनप्रतिनिधि का इस तरह से दल बदल वो जनता को शायद पसंद नहीं आता है।
बिल्कुल। जी।
लेकिन एक दूसरी तरफ ये बात भी है कि जो मोहन यादव के मुख्यमंत्री बनने के बाद मध्य प्रदेश में लोकसभा में kamal nath की सीट chhindwara भी भाजपा ने जीती और अब ये उपचुनाव भी जीत गया, तो मुख्यमंत्री के तौर पर उनके लिए बहुत एक अच्छी बात ये हो सकती है कि उनकी एक सफलता उसको कह सकते हैं।
ठीक।
जहाँ तक congress के आरोपों की बात है तो उनको बहुत चुनाव आयोग को स्पष्ट करना चाहिए।
बिल, बिल्कुल मैं उस पर भी आऊंगा। जी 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 बिल्कुल। सत्यनारायण शर्मा जी, इस नतीजे को कैसे देख रहे हैं आप? दूसरा एक जो सवाल उठ भी रहा है कि भाई बेहद नजदीकी मुकाबला था, दूसरा मैनेजमेंट से यहां पर चुनाव जीत लिया गया, jitu patwari भी वही आरोप लगा रहे हैं, नकुलनाथ भी कह रहे हैं कि भाई मैनेजमेंट से आपने चुनाव जीत लिया, जो उम्मीदवार हैं वो कह रहे हैं कि हमने तो रिकाउंटिंग के लिए मांगा था, आपने दिया ही नहीं।
देखिए, अपोजिशन पार्टी का जो हारता है उसका ये आरोप बनता है कि अगर देखिए ये कोई ऑथेंटिक नहीं है कि वो लंच ब्रेक हुआ या नहीं हुआ, ये डिसीजन ईसीआई करेगा या फिर कोर्ट में मामला जाएगा तो जजेस करेंगे।
जी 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 बिल्कुल,
लेकिन ये जरूर है कि ये बैटल टफ थी, इसलिए ये बिल्कुल नहीं कहा जा सकता कि कम मार्जिन से हारने के पीछे एक बड़ा कारण रहा हो। कुछ राउंड्स में congress प्रत्याशी आगे चले, कुछ में bjp, शुरू शुरू में bjp भी आगे चली, तो ये तो नहीं कहा जा सकता कि लगातार congress आगे चलती रही।
जी। बिल्कुल।
देखिए, वहां पर मेन जो गेम हुआ है उसके पीछे जीजेपी बड़ा कारण है। गोंडवाना गणतंत्र पार्टी ने पिछली बार लगभग
जी।
18,000 वोट लिया था, आपको याद होगा। इस बार वो बढ़ के 28,000 हो गया, यानी कि जो डेंट दिया है। और भारतीय जनता पार्टी हारी, congress वहां 25 से लगभग जीती, 25,000 वोट से।
जी जी
इसका तात्पर्य देखिए, आप एनालाइज करिए कि जो 10,000 वोट जीजेपी का कम हुआ है वो किधर गया या बड़ा है, वो किसको डेंट दिया? तो ये साफ होता है congress को डेंट दिया है।
जी।
यानी कि ये डिपेंड कर रहा था कि जीजीपी किस हद तक वोट खींचती है, वो जितना नुकसान करेगी वो congress को करेगी। हालांकि इसमें ये भी तय है, देखिए जैसे chhindwara लोकसभा चुनाव जीता, जो कहीं ना कहीं 2014-2019 में मोदी की जबरदस्त लहर में भी भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश में नहीं जीत पाई, तो कहा जा सकता है कि लोगों का विश्वास डॉक्टर मोहन यादव की लीडरशिप में बड़ा है, ये माना जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये ये एक बड़े बड़ा फैक्टर निकलकर जरूर आता है।
इसलिए कहीं ना कहीं ये सीट भारतीय जनता पार्टी की तरफ गई है, लेकिन congress का जो स्टेप रहा कैंडिडेट सिलेक्शन का, वो वाकई बहुत तारीफ के काबिल था, जिसमें उन्होंने जनता को कहीं ना कहीं खींचने का बड़ा प्रयास किया।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी जी, मतलब फाइट में बने रहे।
लेकिन मैनेजमेंट congress का बिगड़ सकता है।
शुरुआत से जब काउंटिंग हो रही थी तब तभी से लगभग बराबरी पर मामला बना हुआ था। मैं लौटूंगा आपके पास जितेंद्र मिश्रा जी, आ, जो भी हो तमाम सवालों के बीच जो सवाल आप उठा रहे हैं, लेकिन एक बात तो लगभग क्लियर है कि बहुत बड़ा आ, बड़ा आ, केवल सेंध नहीं लगाई बल्कि bjp उस गढ़ में जो आप कहते थे सबसे मजबूत गढ़, बहुत बड़ा डेंट दे गई bjp आपको।
नहीं, देखिए, सवाल इस बात का उठता है कि भारतीय जनता पार्टी ने लोकतांत्रिक तरीके से ये चुनाव जीता होता तो निश्चित तौर पर आज हम बधाई दे रहे होते।
जी जी
हमीरपुर सीट का मैं बार बार जिक्र कर रहा हूं, अगर ये गड़बड़ियां हम कराते तो 11 वोटों से चुनाव नहीं जीतते। हम भी लंच ब्रेक कराते और हम भी दो मशीनों में खराबी बता करके 1100 वोटों का उलटफेर करना किसी भी सरकार के लिए कोई बड़ी बात नहीं होती।
जी नहीं जितेंद्र मिश्रा जी आप जिक्र कर रहे हैं तो ऐसे ऐसे कुछ राज्य जहां bjp की सरकार है वहां bjp हारी है बाई इलेक्शन में।
नहीं, देखिए, खासतौर से मध्य प्रदेश का जिक्र करें, करें मध्य प्रदेश में आप ये बताइए, किसी भी मतगणना के समय दो घंटे तक किसी भी मतगणना को रोका जा सकता है लंच ब्रेक के नाम पर, या मशीन में गड़बड़ी है?
जी। जी।
दो मशीनों की गड़बड़ियां भी सामने आई हैं।
जी।
तिरपन मिनट तक इसी ने अपना वेबसाइट पर परिणाम अपडेट नहीं किया।
जी।
ये सारी चीजें बताती कि ये लोकतंत्र की लूट है, इसमें जनता के मतदान की लूट है और ये भारतीय जनता पार्टी ने अपने पक्ष में करने का प्रयास किया।
जी।
उसके पीछे सरकार ने अपने सारे संसाधन लगाए, सारा धनबल का प्रयोग कर सकती थी, वो किया। इसके बाद अगर तीन हजार वोटों से भारतीय जनता पार्टी अपने आप को जीता हुआ साबित कर रही है तो निश्चित तौर
नहीं जितेंद्र मिश्रा जी, चुनाव प्रचार के लिए तो आपके भी तमाम बड़े नेता गए, अब मुख्यमंत्री हैं, bjp से अगर जुड़े हैं तो पद, प्रचार तो करेंगे पार्टी का।
नहीं, देखिए, सवाल इस बात का प्रचार करने को मेरी रोक नहीं है, लेकिन जिस तरीके से संसाधनों का उपयोग किया गया जो लोकतंत्र में इजाजत नहीं देता है, जिस तरीके से धनबल का प्रयोग किया गया जो लोकतंत्र इजाजत नहीं देता है, ये भारतीय जनता पार्टी की नैतिक पराजय है प्रशांत जी।
जी। जी। ठीक है। जी। ठीक है। जी। इस इसी पर इसी पर जवाब ले लेता हूं नेहा जी से।
ये इसको जीत मानने को हम कतई तैयार नहीं है।
नेहा बग्गा जी।
अगर भारतीय जनता पार्टी की इच्छा होती।
जी। नेहा बग्गा जी, एक तो इस पर कि भाई सरकारी संसाधनों का आपने इस्तेमाल किया, उसके बिहाफ पर आप चुनाव जीते। दूसरा, वो तीन राउंड आखिर क्या हो गया इन तीन राउंडों में सब कुछ बदल गया, जीत आ गई। जी।
प्रशांत जी, देखिए, लगातार जब चुनाव की प्रक्रिया में नतीजे आते हैं तो कोई दल आगे चलता है, कोई दल पीछे चलता है।
जी। जी।
पर हैरान हूं मैं देखकर कि congress पार्टी की ये जो झूठ बोलने की और टूल किट एजेंडा की जो प्रणाली है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। अगर भारतीय जनता पार्टी का एक तरफा 400 पार सीटें आ जाती तो congress पार्टी ईवीएम ईवीएम चीखने लग जाती, पर उनके अनुरूप जब उनकी कुछ निन्यानवे सीट आ गई तो उन्हें वो प्रणाली है सारी दुरुस्त लगने लग गई, क्योंकि उनका झूठ का एजेंडा काफी हद तक सफल हो गया।
जी।
पर जनता जो है मध्य प्रदेश की वो जानती है कि डबल इंजन की सरकार को लाना है, बीमारू राज्य जो congress पार्टी छोड़ के गई थी उसको सुचारू से स्वर्णिम राज्य बनाना है। और इसीलिए अनेक नहीं अनेकों अनेक अवसर पर मध्य प्रदेश में जनता ने congress पार्टी को रिजेक्ट किया है। मैंने तो बहुत मूल प्रश्न पूछा कि kamal nath जी पूरे चुनाव की प्रक्रिया में कितने दिन के लिए amarwara गए, कितने घंटों के लिए गए, यहाँ पर जितेंद्र जी बता दें।
जी।
जो इनके पीसीसी अध्यक्ष jitu patwari कहते हैं कि मुझे याद रखना पार्टी गई तेल लेने, वो पीसीसी अध्यक्ष कितने दिन के लिए वहां पर कैंप करके रखे।
जी।
पर भारतीय जनता पार्टी का बूथ के अध्यक्ष से लेकर बूथ की इकाई, परिवार प्रमुख से लेकर जिले की इकाई, जिले से लेकर प्रदेश की इकाई और प्रदेश से लेकर प्रदेश नेतृत्व तक सभी वहां पर है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी हर चुनाव को गंभीरता से लेती है। भारतीय जनता पार्टी सरकार की योजनाएं, संगठन के विचारों को लेकर जन जन तक जाती है और इसीलिए आपने देखा होगा, चाहे प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा जी हो, चाहे मुख्यमंत्री जी हो, चाहे संगठन मंत्री हितानंद शर्मा जी हो, चाहे कविता पाटीदार जी प्रभारी हो, प्रत्येक नेतृत्व जो है वो लगातार चुनाव प्रचार में रहा, जनता के समक्ष रहा, जनता से बात करता रहा, जनता के बीच में विचारों को रखता रहा और तब जाके परिणाम आए हैं।
जी
बिना परिश्रम किए इन्हें लगता है कि इन्हें सब कुछ बैठे बैठे मिल जाना चाहिए, क्योंकि ये गांधी नेहरू परिवार से आते हैं, पर ये लोकतंत्र है और हर बार ये नहीं चलेगा कि कभी ईवीएम, कभी चुनाव आयोग, कभी जनता पर प्रश्न प्रश्न उठाना, कभी संविधान पर प्रश्न उठाना।
ठीक है जी जी
अब इन्हें इससे बाज आकर अपने संगठन की सर्जरी करने की आवश्यकता, अपने नेतृत्व की सर्जरी करने की आवश्यकता।
ठीक, चलिए चलिए इसी पर रिएक्शन जितेंद्र मिश्रा जी, क्या भाई आप जब हारेंगे तो बाकी मशीनरी पर आप सवाल उठा देंगे? दूसरा एक ये भी कहीं ऐसा तो नहीं कि भाई एक तरफ जीतू congress थी, दूसरी तरफ kamal nath congress थी, दिग्विजय congress, और नतीजा यह हुआ कि अकेले पड़ गए kamal nath जी, कम शब्दों में।
नहीं देखिए, ये ये आरोप गलत है।
जी जी।
मध्य प्रदेश में congress jitu patwari के नेतृत्व में एक होकर के चुनाव लड़ी।
जी।
हमने जिसको जहां ड्यूटी लगाई आपने देखा, उसने वहां पर जाकर के काम किया। congress ने कड़ी चुनौती पेश कर दी भारतीय जनता पार्टी के सरकार के सामने, ये आपने भी बताया, अनेक पत्रकारों ने बताया।
जी
congress ने कैंडिडेट सिलेक्शन में मिलकर के सब लोगों ने जो कैंडिडेट दिया सबसे बेहतर कैंडिडेट था, और भारतीय जनता पार्टी को आखिर लोकतंत्र को लूटने की जरूरत पड़ी, क्योंकि स्वस्थ लोकतंत्र के आधार पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव नहीं जीत सकती थी, जिसके मैंने अनेक प्रमाण आपके सामने प्रस्तुत किए।
जी नहीं, एक सीट थी जितेंद्र मिश्रा जी, फिर सवाल है, एक सीट हार जीत से क्या बदलने जा रहा था?
तो आपने हमारे ऊपर ये आरोप लगाया कि अलग अलग congress है, सारे के सारे लोग jitu patwari जी के नेतृत्व में एक होकर के चुनाव लड़ रहे थे।
जी जी जी
हमने कठिन चुनौती पेश की और हमारा फिर वही आरोप है कि तीन राउंड में क्या हो गया, congress चुनाव हार गई। सत्रह राउंड तक congress आगे चल रही थी।
जी
लंच ब्रेक के बाद, ईसी की वेबसाइट ब्रेक होने के बाद लगातार जो अगला परिणाम आया उसमें भारतीय जनता पार्टी को जीता दिखाया। तीन राउंड में भारतीय जनता पार्टी ऐसा कौन सा बहुमत हासिल कर गई, निश्चित तौर पर शक के दायरे में आता है।
जी नहीं, बिल्कुल आपका अधिकार है सवाल उठाना और उसका जवाब भी देना भी चाहिए सत्ता पक्ष को। सतीश एलिया जी, ये बताइए, ये इस नतीजे से आखिर बदलने क्या जा रहा है, या फिर ये केवल परसेप्शन या नैरेटिव सेट करने का चुनाव था?
देखिए, सरकार प्रचंड बहुमत की सरकार मध्य प्रदेश में बनी हुई है।
जी बिल्कुल जी
मध्य प्रदेश ने केंद्र को उनतीस की उनतीस सीटें दे दी। आने वाला लोकसभा चुनाव आने वाला होता तो भी हम मानते हैं कि chhindwara में उस तरह का कोई भारतीय जनता पार्टी को एज लेनी है, लेकिन ये असल में एक परसेप्शन और नैरेटिव की ही लड़ाई है और दोनों तरफ आजकल राजनीति में जमीनी चुनाव से ज़्यादा एक नैरेटिव की लड़ाई बन गई है।
बिल्कुल जी
लोकसभा का चुनाव हमने देख लिया कि एक, एक नैरेटिव ने एक नैरेटिव ने जो सेट हो गया, भारतीय जनता पार्टी का जो चार सौ पार का नारा था वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ एक नैरेटिव की तरह इस्तेमाल किया गया और उसमें भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हुआ और विपक्षी दलों को उसका फायदा हुआ।
जी।
मध्य प्रदेश में amarwara की सीट जीतने का मतलब है कि kamal nath का जो गढ़ है वो पूरी तरह से ध्वस्त हो गया। Congress Congress में kamal nath की अब वो ताकत या वो वजह एक chhindwara जिले तक या सीट, लोकसभा सीट तक भी अब वो सीमित नहीं रही।
जी।
एक तरह से congress का एक जो गुट है वो खत्म हो गया। congress की जो अंदरूनी संरचना है पहले से ही कबीलों में congress हमेशा से बटी रही है और kamal nath का जो चुनाव, विधानसभा चुनाव के बाद उनको एक तरह से जो दरकिनार किया गया kamal nath को, kamal nath जिस तरह से साइडलाइन किए गए, लोकसभा का चुनाव का नतीजा और अब ये जो amarwara का भी है उसी परिप्रेक्ष्य में लड़ा जा रहा था, इससे बनने बिगड़ने वाला किसी दल का कुछ नहीं था।
जी। बिल्कुल।
तो एक तरह से वो kamal nath को वहां पूरी तरह से राजनीतिक रूप से खत्म करने की भारतीय जनता पार्टी एक खुशी उसकी मना सकती है, लेकिन congress को ये साबित करना पड़ेगा कि वो एकजुट है।
बिल्कुल। बड़ी बड़ी बात आपने कही है। सत्यनारायण जी के पास जाऊंगा मैं, वक्त थोड़ा कम है। सतीश जी, जी सत्यनारायण जी, इसी बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं, इसे थोड़ा सा परिप्रेक्ष्य में जाते हैं। डॉक्टर मोहन यादव, विधानसभा चुनाव उनके नेतृत्व में नहीं लड़ा गया था, सातों विधानसभा सीटें congress ने जीती थी। लोकसभा चुनाव में फोकस किया chhindwara पर, bjp जीत गई, लगातार दौरे किए मोहन यादव ने। उपचुनाव में भी पूरी ताकत झोंकी। क्या एक बार फिर से मजबूती के साथ उभरे हैं डॉक्टर मोहन यादव?
नो डाउट वो बहुत ही मजबूती के साथ उभरे हैं।
जी।
देखिए उदाहरण देखिए कि kamal nath जो वहां वीक हो गए वो विधानसभा चुनाव के बाद हुए, क्योंकि विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की जबरदस्त जीत, लेकिन kamal nath के रीजन में नहीं।
जी। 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 जी।
क्लीन स्वीप kamal nath ने congress ने किया अपने रीजन में। जब वो congress से भाजपा में गए या नहीं गए, गए या नहीं गए, इससे उनका क्लियर स्टैंड ना होने के कारण कहीं ना कहीं उनकी पब्लिक में पकड़ कम हुई। इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी ने उठाया।
जी।
लेकिन congress एक चीज में कमजोर जरूर दिखी मुझे कि वो जीजीपी के वोट को स्प्लिट रोकने में नाकामयाब रही, जबकि भारतीय जनता पार्टी उसमें सफल रही, जिसका उसको फायदा मिला।
जी।
एक बहुत महत्वपूर्ण उदाहरण देखिए आप, उत्तर उत्तराखंड की दो सीट्स में एक सीट पर बद्रीनाथ से congress से क्विट करके bjp में कैंडिडेट गया, वो चुनाव वहां हार गया, यानी कि जनता ने वहां इस चीज को पसंद नहीं किया।
जी। बिल्कुल।
लेकिन मध्य प्रदेश में कहीं ना कहीं congress संगठन वीक है, उस चीज का फायदा नहीं उठा पा रहा। और भारतीय जनता पार्टी देश के किसी भी राज्य में अगर सबसे मजबूत है तो वो मध्य प्रदेश में एट प्रेजेंट है।
जी, बड़ी बात आपने कही। नहीं अब अग्गा जी, वक्त कम है, आखिरी कमेंट लेंगे। एक एक लाइन ये भी कही जा रही कि भाई आपको तो जीजीपी का फायदा मिल गया, जीजीपी अगर शायद इतने वोट ना लेती तो शायद आप सीट ना निकाल पाते।
प्रशांत जी, चुनाव में कई प्रकार के समीकरण बनते हैं और स्वच्छ लोकतंत्र में हर किसी को अधिकार है कि वो चुनाव लड़े।
जी। जी।
इसीलिए भारतीय जनता पार्टी चाहे जीत हो चाहे हार हो, दोनों में ही आत्मनिरीक्षण करके आगे और बेहतर कैसे किया जा सके, जनता की अपेक्षा पर कैसे उतरा जा सके, उसके लिए कार्य करती है।
जी।
और मुझे हैरानी है कि congress जो इस देश का सबसे पुराना दल है, वो लगातार जनता को अपने झूठी प्रक्रिया, झूठे प्रोपोगंडा के दलदल में फंसाने का प्रयास करता है चुनाव हारने के बाद में।
जी। ठीक
पहले पहले इनके टारगेट पे सबसे ज्यादा अगर कोई रहता था तो ईवीएम रहती थी, और सुप्रीम कोर्ट ने जब से कहा है कि ईवीएम में कोई गड़बड़ी नहीं है, उस पर प्रश्न
ठीक जी, चलिए बड़ी बात है। और ईवीएम अभी भी मसला बनाए हुए है congress. माफी चाहूंगा, चर्चा को यहीं रोकेंगे।
कि अब चुनाव।
नेहा बग्गा जी, जितेंद्र मिश्रा जी, सतीश एलिया जी, सत्यप्रकाश शर्मा जी, बहुत धन्यवाद महाडिबेट में शामिल होने के लिए।